आज के वीडियो में मैं आपका स्वागत करता हूं, मैं निलेश कुमार। तो आज मैं आपको पार्ट वन जो कि सत्र है 22 से 25 है, और आप लोग भी जान रहे हैं कि एग्ज़ाम फॉर्म जो है वह डेट निकल चुका है और उनमें कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं। और बहुत से कमेंट आ रहे थे कि डॉक्यूमेंट जो लगने वाले हैं कौन कौन से डॉक्यूमेंट एग्ज़ाम फॉर्म में लगेंगे, उन्हीं के बारे में मैं आज आपको बताने वाला हूं कि आपको एग्ज़ाम फॉर्म जब आप लोग फिल कीजिएगा तो कौन कौन से आप उनमें डॉक्यूमेंट आपको देना होगा। तो पहले वीडियो को अंत तक आप लोग जरूर देखें। तो सबसे पहले अभी मैं आपको तीन नोटिस दिखाने वाला हूं और आपको समझा भी दूंगा, जिससे कि आपको कोई भी इस वीडियो में कंफ्यूजन नहीं हो। तो आप लोग अंत तक आप लोग देखें, सभी से Request है, तभी आप इस वीडियो को समझ पाएंगे। और मैं नोटिस में जो आपको बताने बताऊंगा और समझाऊंगा, थोड़ा सा उनको ध्यान से देखना है। सबसे पहले या जो आप नोटिस देख रहे हैं यह बहुत पहले का नोटिस है, बट मैं आपको समझाने के लिए इस नोटिस का आपको दिखा रहा हूं। और बस यह नोटिस आप लोग सबसे पहले यहाँ पे देखें, आर एस कॉलेज तारापुर है, आप कॉलेज का नाम देख लिए। और उनके बाद आप देखें यह नोटिस आपके सीनियर क्लास के का नोटिस है, बट मैं आपको समझाने वाला हूं क्योंकि नोटिस जो है सभी कॉलेजों का अलग अलग होता है और प्रोसेस जो नोटिस में जो मांगा जाता है डॉक्यूमेंट बहुत से कॉलेजों में सेम रहता है, तो मैं इसलिए आपको समझाने वाला हूं। तो यह आप सेशन से आप मत जाइए, सेशन आपको नहीं देखना है, बट जो डॉक्यूमेंट होता है सबका डॉक्यूमेंट सेम होता है। तो यहाँ पे देख ले कि पार्ट वन में जो यहाँ पे सत्र 22 से 25 आप मान के चलें आपका है, बट यह सेशन आपको नहीं देखना है क्योंकि डॉक्यूमेंट जो होते हैं वह सभी का सेम होता है। तो सबसे पहले B A B S C B com जो डॉक्यूमेंट लगते हैं पार्ट वन के एग्जाम फॉर्म में, तो आपको क्या करना होगा, एडमिशन स्लिप आपको लगना लगने लगने वाला है। तो यह सभी स्टूडेंट्स के लिए जो कि सत्र है 22 से 25 है, क्योंकि सभी का डॉक्यूमेंट जो है सेम डॉक्यूमेंट लगता है किसी भी कॉलेजों में। तो आपको एडमिशन स्लिप ले लेना है, रजिस्ट्रेशन स्लिप जो इस बार अभी रजिस्ट्रेशन आप लोग करवाए हैं उनका आपको फोटो स्टेट आपको लगने वाला है और आपका आई कार्ड भी लगने वाला है। तो यह तीन डॉक्यूमेंट हो गया जो अभी मैंने बताया। किसी किसी कॉलेज में इससे ज़्यादा भी डॉक्यूमेंट मांगा जा सकता है, बट ये तीन डॉक्यूमेंट आपको अपने पास रख लेना है एग्जाम फॉर्म में। उसके बाद मैं दूसरा नोटिस दिखाता हूँ। यह नोटिस जो सबसे पहले आप देख ले, यह R D N D J college Munger का नोटिस है। थोड़ा सा अंतर हो सकता है डॉक्यूमेंट में, बट आप सभी डॉक्यूमेंट लेके जाएं जिससे आपको कॉलेज से घूमना नहीं पड़े। तो आप यह नोटिस जो है R D N D J college का है और इसमें भी एग्जाम फॉर्म का ही यह नोटिस है, जो कि आपसे सीनियर जो क्लास थे उनको जो डॉक्यूमेंट लगा है आपको भी यही डॉक्यूमेंट आपको देना होगा। तो सबसे पहला यहाँ चीज़ देख लें, पार्ट वन के लिए पंजीयन रिसिप्ट, मतलब अभी जो मैंने बताया रजिस्ट्रेशन स्लिप आपको लगने वाला है, नामांकन मतलब एडमिशन स्लिप लगने वाला है। और यहाँ पे देख ले एडमिट कार्ड इंटरमीडिएट का, तो एडमिट कार्ड भी मांग मांगा जा सकता है आपसे क्लास ट्वेल्थ का या उसका मार्कशीट भी। तो ये डॉक्यूमेंट आपको लग सकते हैं जो कि पार्ट वन के स्टूडेंट्स हैं। और नोटिस मैंने बता भी दिया, या डीजे कॉलेज का नोटिस था और डॉक्यूमेंट मैंने यहाँ पे आपको बता भी दिया। तो ये सब डॉक्यूमेंट जो है सभी कॉलेजों में लगता है, इसलिए मैं तीन नोटिस आपको बता रहा हूँ और समझा भी रहा हूँ। ये सब डॉक्यूमेंट आपको रखना है। उसके बाद लास्ट डॉक्यूमेंट जो है, यह भी आपसे सीनियर यह ऑफिशियल नोटिस निकाली गई थी यूनिवर्सिटी की ओर से, और इसमें सत्र जो है आपका सीनियर का है, बट जो सबका प्रोसेस तो सेम ही होता है एग्ज़ाम फॉर्म में। बस बस जो मैं अभी आपको समझाने का जो प्रयास कर रहा था कि ये सब डॉक्यूमेंट आपको लगने वाले हैं, तो यहाँ पे भी वही चीज़ मांगा गया है। तो एक चीज़ और मांगा गया है इसमें, परीक्षा फॉर्म का जो है डैशबोर्ड भी लगने वाला है, तो आप लोग डैशबोर्ड भी एक एक्स्ट्रा उसमें प्लस कर लेना है। पंजीयन जो कि भाई मैंने दो अभी मैंने जो नोटिस दिखाया उसमें भी पंजीयन मांगा गया था और पार्ट वन का रसीद, तो ये दोनों में आप मांगा गया है। सिर्फ एक और एक्स्ट्रा आप जोड़ लेना है आपको, जो है एग्ज़ाम फॉर्म का जो डैशबोर्ड है उनको भी आपको लगा देना है। तो आप अच्छे से समझ गए होंगे, सबका प्रोसेस तो सेम है। यहाँ पे एग्ज़ाम फॉर्म देख भी लिए, एग्ज़ाम फॉर्म ही था, पार्ट वन का ही था, बट मैं आपको सिर्फ समझाने का प्रयास किया हूँ, इसलिए मैं पहले वाला ही नोटिस आपको बताया हूँ। बट सबका तो एग्ज़ाम फॉर्म का जो होता है डॉक्यूमेंट सेम ही होता है, इसलिए मैं आपको सिर्फ समझाने का इनमें प्रयास किया हूँ। तो आप अच्छे से समझ गए होंगे जो डॉक्यूमेंट मैंने बताया। ये तीन डॉक्यूमेंट आप लोग जरूर रख लें, ये तीन डॉक्यूमेंट आपसे ज़रूर मांगा ही मांगा जाएगा, जो कि सत्र मैंने बताया 22 से 25 के लिए। अब कोई भी आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, क्योंकि सबका डॉक्यूमेंट, सभी कॉलेजों का जो डॉक्यूमेंट होता है सेम ही होता है, लगभग कुछ हल्का फुल्का चेंज हो सकता है। और वीडियो से कुछ इन्फॉर्मेशन आपको प्राप्त हुई हो तो सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे एंड ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करें और अपने WhatsApp स्टेटस में सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें ज़रूर। धन्यवाद।